हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग। आज का जो वीडियो है CS Executive स्टूडेंट्स के लिए है, जो बहुत सारी जगह पर ये सर्च कर रहे होते हैं कि भाई CS Executive के जो एग्जाम्स हैं वो किस तरीके से आते हैं, किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, पेपर का पैटर्न क्या होता है और कितना टाइम पीरियड मिलता है हमें, कितना टाइम मिलता है मतलब एग्जाम के लिए क्वेश्चन हमारे को जो आते हैं उसमें क्या पॉसिबिलिटी होती है कि हमने सुना है कि अपना डिफ़िकल्ट बहुत होता है, पेपर पूरा नहीं होता, ठीक है ना। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन रूमर्स आपने मार्केट में सुनी होती हैं अपने दोस्तों के थ्रू, अपने अलग सर्कल, फ्रेंड सर्कल के थ्रू, अपना स्टूडेंट सर्कल के थ्रू, है ना। तो क्या उनमें कितनी सच्चाई है, कितना झूठ है, क्या है, सब कुछ ये जानने का आपका मन होता है, है ना। बट आपको इस चीज़ का सोल्यूशन कहीं पर नहीं मिलता। वहाँ पर आपको सिलेबस पता लग जाता है, बट ये नहीं पता लगता कि क्या वाकई ऐसा कुछ है जो हम सुन रहे हैं, क्या वो सच है या झूठ है, राइट। तो इस वीडियो में सब दूध का दूध और पानी का पानी होने वाला है। मेरे साथ बने रहिएगा बच्चों एंड तक, एंड तक तभी बने, अगर बने रहिएगा तभी आपको फाइनल आंसर आपको मिलेगा जो आप सोल्यूशन ढूंढ रहे हैं, है ना। मेरा नाम है बच्चों C S C S Sandeep Arora और यहाँ हम बात करने वाले हैं CS Executive के सिलेबस के बारे में, डिटेल कंप्लीट सिलेबस की पैटर्न के बारे में, ना कि सिलेबस के बारे में, है ना। सिलेबस के बारे में भी होगा। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आपको पता है CS Executive में दो मॉड्यूल हैं। मॉड्यूल वन, उसमें चार पेपर हैं। चार पेपर में पहला पेपर जो हमारा होता है वो होता है J I G L, Jurisprudence Interpretation and General Law. दूसरा पेपर होता है Company Law का। तीसरा पेपर होता है S B E C, Setting up of Business Entity and Closures. Number four Tax Law. अब ये जो पहला मॉड्यूल है इसमें पहले तीन पेपर, पेपर वन टू थ्री, ये जो है सब्जेक्टिव होता है, रिटर्न होता है। और पेपर नंबर फोर जो टैक्स लॉ है इसमें दो सब्जेक्ट होते हैं, एक होता है इनकम टैक्स, एक होता है जीएसटी। इनकम टैक्स के 50 नंबर होते हैं, जीएसटी के प्लस इनडायरेक्ट टैक्स मतलब कस्टम के भी 50 नंबर होते हैं। अब इस सब्जेक्ट में आपको एक एक नंबर के 100 क्वेश्चन होते हैं, मतलब इनडायरेक्ट टैक्स के भी एक एक नंबर के 50 क्वेश्चन होंगे, इनकम टैक्स के भी एक एक नंबर के 50 क्वेश्चन होंगे। 100 नंबर के क्वेश्चंस होंगे आपके पास। तीन घंटे आपको मिलेंगे एग्जाम में करने के लिए। तीन घंटे में हो गए। ओ एम आर शीट पे हमें एग्जाम करना होता है, ओ एम आर शीट पे करना होता है, ठीक है। और आपको आंसर शीट, एक क्वेश्चन पेपर जो होता है उसके पीछे ही आपको रफ काम करने के लिए आपको आंसर कुछ दो तीन शीट्स दी जाएंगी, ठीक है। वहाँ पे आप अपना रफ वर्क कर सकते हो, ठीक है। अब होगा क्या, आपको एक एक नंबर के सौ क्वेश्चन है। अब अगला क्वेश्चन आता है कि सर ये तीन घंटे में पॉसिबल हो पाते हैं क्या? तीन घंटे में सौ क्वेश्चन पॉसिबल है, हो जाएंगे, है ना। तो बच्चों एक सौ अस्सी मिनट मिलते हैं हमारे पास, तो अप्रॉक्सीमेटली पौने दो मिनट आपके पास होते हैं। वन मिनट forty five fifty second लगा लीजिए आप, है ना। तो इस दो मिनट में आपको एक क्वेश्चन करना है, पढ़ना भी है, आंसर भी देना है और उसको मार्क भी करना है, है ना। तो एक्चुअली में बहुत सारे क्वेश्चंस आपको ऐसे होता है, इंस्टीट्यूट जो सौ क्वेश्चन का पैटर्न बनाती है उसमें बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपके थर्टी फोर्टी फिफ्टी सेकंड के अंदर अंदर, मतलब आधे मिनट के अंदर अंदर हो जाते हैं, मैक्स टू मैक्स, है ना। और बीस से चालीस क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपका वाकई एक दो मिनट ले लेते हैं, तीन मिनट ले लेते हैं। और वाकई आपको दस से बीस, मैक्स टू मैक्स तीस क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपका पाँच मिनट तक ले सकते हैं, है ना। ये एक्चुअली में आपकी डिपेंड करता है स्पीड के ऊपर, कितनी स्पीड से आप कितनी अच्छी तरीके से आप एग्जाम को प्रिपेयर करके गए हो, रिवाइज करके गए हो, है ना, अपने सिलेबस को रेडी कितना करके गए हो। तो एक्चुअली में बहुत ज़्यादा लेंथी नहीं होता या लेंथी इतना नहीं होता। हाँ, आपको अपने सिलेबस की, यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आउट ऑफ सिलेबस कोई क्वेश्चन आ जाता है। जो बच्चे कहते हैं वो एक्चुअली में मार्केट में झूठ ही बोलते हैं, ठीक है ना। मैं एक्चुअली में टू थाउजेंड ट्वेल्व से सी एस एग्जीक्यूटिव की कोचिंग दे रहा हूँ, है ना। तो ऐसा आपको कभी भी C S C S C M M course में कभी सुनने को नहीं आएगा सिलेबस से बाहर आ गया। जो आपका सिलेबस तय किया गया है उसके अंदर अंदर ही एग्ज़ाम आपको आने हैं, है ना। तो इसलिए इस चीज़ के बारे में टेंशन छोड़ दीजिए कि आपको इससे बाहर, सिलेबस से बाहर आ जाएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन का आंसर आपका ये हुआ। दूसरा कि भाई हमारे जो क्वेश्चन आते हैं, अब ये तो हो गया कि तीन घंटे में हमारे को इस तरीके से एग्ज़ाम आएगा। ये जो ऑब्जेक्टिव आपके पेपर नंबर फोर है, पेपर नंबर फाइव है, पेपर नंबर एट है, ठीक है। ये हो गया ऑब्जेक्टिव का। अगर आप सब्जेक्टिव की बात करें, जे आई जी एल है, Company Law है, एस बी ई सी है। मॉड्यूल टू में आपका सब्जेक्टिव जो है security law and capital market और E B C L economic business and commercial law है। ये सब्जेक्टिव पेपर होते हैं पांच रिटर्न, ठीक है। आंसर शीट मिलेगी, जितनी मर्जी शीट्स लो कोई दिक्कत नहीं है, तीन घंटे मिलेंगे। यहाँ पर जो मैक्सिमम क्वेश्चंस होते हैं वो होते हैं पाँच पाँच नंबर के। यहाँ पर बीकॉम की तरह पंद्रह पंद्रह नंबर के क्वेश्चन नहीं होते। मैक्सिमम जो क्वेश्चन होते हैं पाँच नंबर के, कुछ क्वेश्चन जो दो से तीन क्वेश्चन आपको आठ या दस नंबर के देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। ये एक्चुअली में ये कोई फिक्स क्राइटेरिया नहीं होता यहाँ पर सीएस के एग्जाम में कि आपको वाकई आठ नंबर के या दस नंबर के इतने आ जाएंगे, ठीक है ना। ऐसा कुछ नहीं होता, पार्टीशन हुई होती है, है ना। एक मान लीजिए पहला क्वेश्चन बीस नंबर का है, कंपलसरी है, बाकी आपको बीस बीस नंबर के पांच क्वेश्चन आएंगे, उसमें से आपको चार करने हैं। अब वो बीस मार्क्स जो हैं, ट्वेंटी मार्क्स जो है वो पार्टीशन हुआ होगा, है ना। कोई चार नंबर का क्वेश्चन होगा, कोई छः का होगा, कोई पाँच का होगा, कोई तीन का होगा, कोई दो का होगा, है ना। मैक्सिमम जो होता है वो आठ और चार नंबर के क्वेश्चन बटे हुए होते हैं।
ठीक है जी। और लेंथ, अगला क्वेश्चन आता है सर लेंथ कितनी, अगर सब्जेक्टिव जो एग्ज़ाम है उसमें लेंथ कितनी देनी है, कितना लिखना है। क्या बीकॉम में जैसे बोला जाता है कि भाई पाँच नंबर का क्वेश्चन है तो आपको तीन शीट भरनी है, ऐसा बच्चों शीट्स का यहाँ पे कोई झंझट नहीं है। यहाँ पे बिल्कुल वो बिल्कुल वाहियात जो आंसर हमारा होता है वहाँ पर देना, शीट्स भरनी है जी, बेवकूफ़ों की तरह शीटें भरते रहो, कुछ कंटेंट है या नहीं है, बस पेज काले ज़रूर करने हैं। वो बेकार सिस्टम ग्रेजुएशन तक होता है। यहाँ पर आपको बिल्कुल कंटेंट से मतलब है, कुल मिला के आपको अच्छा लिखना है, मटेरियल लिखना है, जेन्युइन जो आपका जो क्वेश्चन मांगा गया है उसी वही सॉल्यूशन आंसर देना है, इररेलेवेंट नहीं कुछ लिखना, फालतू की इधर उधर की बात नहीं लिखनी, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है रिटर्न एग्जाम के लिए, ठीक है ना। तो वैसे भी हम जो अपने हमारे जो सीएस के स्टूडेंट्स होते हैं हमारे केसीसी में, उनको लाइव क्लासेस के दौरान, सेशंस के दौरान बताते रहते हैं कि किस तरीके से अटैम्प्ट आपको करना होता है, कितना लिखना होता है, वो क्वेश्चन के डिमांड के नीड के अकॉर्डिंग आपको तय करना होता है, है ना। आप प्री प्री असेस नहीं कर सकते कि आपको इतना ही लिखना है, आधी शीट ही भरनी है, एक शीट ही लिखनी है, दो ही लिखना है, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है बच्चों। इस तरीके से आपको ये चीज़ें का ध्यान देना होता है क्वेश्चन पेपर में, है ना। तो ये कुल मिला के आपको ये पेपर आपके सिलेबस है, कुल मिला के आठ सब्जेक्ट है, मॉड्यूल वन मॉड्यूल टू में पता है इतना आपको forty percent fifty percent passing criteria होता है, है ना। और ये आपके सब्जेक्ट्स हैं और आपको जून और दिसंबर में एग्ज़ाम होते हैं, ठीक है बच्चों। तो आज के लिए इतना ही बच्चों। वीडियो अगर पसंद आया, कुछ आपका इसमें हेल्प हुआ तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को Subscribe करना, बेल आइकन दबाना, बेल आइकन दबाना स्पेशली मत भूलिएगा। अगर आप चैनल Subscribe करना चाहते हो जरूर कीजिएगा, आपको इस तरीके की इन्फॉर्मेटिव बहुत सारी वीडियो मिलना चाहते हो। अगर आप वीडियो क्लासेस बाय करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में एक हमारी वेबसाइट का लिंक दिया होगा, वेबसाइट से डायरेक्टली बाय कर सकते हैं या फिर नंबर दिया हो गया होगा, उससे भी क्या है आप कॉल करके बाय कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही बच्चों, थैंक यू, गुड बाय।